पॉल्लिवूड आक्ट्रिस आलिया भट ने हाल ही में एक इंटर्विव दिया है इस इंटर्विव में आलिया भट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये जिसे सुनकर आप लोगों के होश उड़ जाएंगे आलिया भट ने बताया कि कैसे नई मौमी बनने के बाद उनकी जिन्दगी बदल गई है आलिया ने कहा कि टेंशन तो रहती ही है इस बात का डर लगा रहता है कि काम और बेटी दोनों को मैनेज कर पाऊंगी न इतना ही नहीं आक्ट्रेस ने इसी को लेकर ही थेरेपीज लेना भी शुरू कर दिया है जिहां बेटी के जन्म के बाद आलिया भट लगातार थेरेपीज पर हैं ताकि अपनी mental health को बना कर रख सकें एक्ट्रिस ने इस पर बात करते हुए बताया कि मैं अभी मा के रूप में गिल्टी महसूस करती हूँ ये सोच कर मुझे चिंता होती है कि क्या मैं अपनी बेटी और काम दोनों की साथ सही कर रही हूँ औरत पर दोनों में महारत हासिल करने का दबाव होता है लोग आज भी प देहना है कि इसी सोच की वजह से वो अपने चैलेंजिस बढ़े हुए महसूस करती है वो सोचती है कि लोग क्या सोचते होंगे आलिया ने कहा कि अगर सोसाइटी में जज्जमेंट ना हो तो आप खुद को अच्छे से संभाल पाएंगे मगर मैं अपनी मेंटल हेल्थ पर ज्यादा ध्यान दे रही हूं और किसी भी हफते थेरेपी मिस नहीं करती थेरेपी मुझे इन सब से लड़ने की ताकत देती है वेल आल्या भट हमारी मानिये तो इन ट्रॉलिंग्स और जज्जमेंट्स पर ध्यान दिया ही मत कीजिए आपके फैंस है ना वो आपसे बेंतह प्यार करते हैं उनका प्यार ही आपके लिए काफी होना चाहिए क्यों फाइनल काट निउस्टेस्क कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि